नमस्कार, RK dangi चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत बड़ी वैकेंसी RRCAT. RRCAT ये इंदौर में है और इसमें बहुत सारी वैकेंसी है। सबसे बड़ी बात है इसमें आईटीआई पास आउट के लिए भी वैकेंसी निकली है, साथ ही डिग्री डिप्लोमा सभी के लिए वैकेंसी है। इसकी आवेदन करने की अंतिम तिथि है चौदह जून। चौदह जून तक आपको आवेदन करना है, इसकी लास्ट डेट दी है और ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो गए हैं। आप अभी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे वहां पर अगर हम इसकी पदों की बात करें तो काफ़ी पदों पर भर्ती निकली हुई है। सबसे पहले जो B one, B two, B three में जो पद दिए वो इंजीनियरिंग लेवल के पद हैं, जिसमें आपको डिप्लोमा या डिग्री मांगा जाएगा। देखो अंकों के साथ मैकेनिकल में आपका डिप्लोमा होना चाहिए, इंजीनियरिंग में ये डिप्लोमा वाले पद हैं। इसकी बात करें हम, ये डिप्लोमा वाला है, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होना चाहिए। फिर शैक्षणिक योग्यता के साथ साथ उन्होंने रिजर्वेशन भी बता दिया है कि क्या क्या इसमें साठ परसेंट के साथ आपकी वो होनी चाहिए डिग्री RRCAT. इसकी बात करें वैज्ञानिक सहायक तीन मेट्रो अलग अलग पदों के लिए अगर हम पूरी बात करें, वैज्ञानिक सहायक, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल में डिप्लोमा होना चाहिए। सैलरी बहुत अच्छी है, स्टार्टिंग सैलरी आपकी चवालीस हज़ार नौ सौ, मतलब कि आपकी पचपन हज़ार के आसपास सैलरी होती है। एज की बात करें अठारह से तीस वर्ष के बीच में अधिकतर पदों की जिनमें डिप्लोमा मांगा है, पॉलीटेक्निक डिप्लोमा उनके लिए है। और इसकी बात कर लें हम जीव विज्ञान, तो इसमें फिर बीएससी मांगा है विज्ञान विषय के साथ। और अगर इसकी बात करें इलेक्ट्रिकल, इसमें बहुत सारे पद हैं। ऑफिशियल वेबसाइट RRCAT, इन आप RRCAT डालेंगे वैकेंसी तो ये आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इसमें छः पद हैं। वैज्ञानिक सहायक, इसमें बीएससी मांगा है आपका, आपका बी बीएससी होना चाहिए भौतिक के साथ, मतलब कि आपका फिजिक्स के साथ आपका बीएससी कंप्लीट होना चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं इसके बाद जो मेन मैं आपको बताने वाला था आईटीआई पास आउट बच्चों के लिए जो तकनीशियन का पद निकला है। आप वायरमैन है, वायरमैन से अगर आपने आईटीआई किया है, आपकी एज अगर आपकी पच अठारह से पच्चीस वर्ष के बीच में है और तो फिर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और अगर हम बात करें और अगर डिटेल में अगर हम जाते हैं तो और भी कंप्यूटर नेटवर्क इसमें आईटीआई होना चाहिए आपका। इसमें इलेक्ट्रीशियन, फिटर सभी के लिए ड्राफ्टमैन इलेक्ट्रिकल, ए इलेक्ट्रिकल की अगर हम बात करें तो इसमें इलेक्ट्रिकल के भी पद निकले हुए हैं, इसमें भी सैलरी आपकी अच्छी है। तो आईटीआई पास आउट बच्चों के लिए परमानेंट गवर्नमेंट जॉब है, इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी हो नहीं सकती। अगर आईटीआई वाला बच्चा डायरेक्ट इसमें सिलेक्ट होता है और वो कम से कम पैंतालीस हज़ार इनिशियल तनख्वाह अगर उसकी बनती है तो ये बहुत बड़ी बात होती है। जैसे देखिएगा ये फिटर के लिए है, फिटर के लिए भी हमने बता दिया आपका आईटीआई होना चाहिए, फिर एज और वही क्राइटेरिया है। अब हम बात कर लेते हैं ये इनकी अगर हम बात करें, ये बहुत सारे पद हैं, कारपेंटर हैं, आईटीआई के लगभग सभी पदों पर ये भर्ती निकली हुई है, ठीक है। अब हम बात करें सी वन से सी टेन तक, ये इसके अंतर्गत अगर हम बात करें तो चयन प्रक्रिया वही है आपकी, अगर बी वन से बी टू वाली एक घंटे का तीस मिनट हिंदी और ये पेपर पैटर्न दिया हुआ है। अगर हम बात करें सी वन से सी टेन तक, मतलब I T I pass out बच्चों के लिए गणित, विज्ञान, सामान्य जागरूकता के ये पचास क्वेश्चन रहेंगे, माइनस मार्किंग भी रहेगी। और इसी के साथ अगर हम सामान्य इसकी बात करें, ये B S C, B tech, diploma, ये दस वर्ष उन्होंने पूरी जानकारी दी हुई है। आपको अप्लाई ज़रूर कर दें, आप आईटीआई पास आउट बच्चों तक ये जानकारी ज़रूर पहुंचाएं जिससे कि वो इसको अप्लाई करें। और ऐसी अच्छी अपॉर्चुनिटी, ऐसी जॉब बार बार नहीं आती है। RRCAT भारत सरकार की परमानेंट जॉब है जो कि आईटीआई पास आउट बच्चों के लिए इनिशियल पैंतीस से चालीस हज़ार सैलरी पर डायरेक्ट भर्ती होने वाली है रिटन टेस्ट के बेस पर। तो इसमें आप ज़रूर अप्लाई करें और तैयारी कर लें इस एग्ज़ाम की। और दोस्तों ये बहुत फास्ट एग्ज़ाम होता है RRCAT का, आपका रिटर्न होगा, बहुत जल्द रिजल्ट आ जाएगा और आपका अगले दो तीन महीने में परमानेंट सिलेक्शन हो जाएगा और आप वहाँ RRCAT में जॉब करना स्टार्ट करेंगे। तो सभी से रिक्वेस्ट है कि आईटीआई पास आउट हर बच्चे तक ये वीडियो आप ज़रूर पहुँचाएँ जिससे कि वो अप्लाई कर सके। आज की वीडियो में इतनी, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी, नए रोज़गार की जानकारी के साथ। धन्यवाद।